नमस्कार दोस्तों सोडी विलोग में आपका फिर से सवागत है आज हम लोग आए हुए हैं के आरस ग्रूप के थुरू प्लोटिंग हो रही है सोसाइटी बनेगी बरसाना में तो वो दिखाएंगे आपको कैसे क्या सिस्टम है इनका क्या कंडीशन है क्या सिच्वेशन है तो इनकी दोस्तों बरसाना की साइट इनकी और यह में गेट है इनका गेट नमबर टू यह नंदगाओं और बरसाना के बीच में नंद़ गाओं से आप आप चलेंगे बरसाना की तरफ तो राइट साइड में पड़े गिए सुसाइटी लगबग दो से तीन किलो मिटर आ गए है यह इनकी बरसाना की साइट से बरसाना की साइट मेरे ख्याल से सारी सेल आउट हो चुकी है आपने प्लाट लिया था ना यह बादरुगर से हैं विक लगबग कितना टाइम होगा एक साल तो क्या रेट लिया था आपने की लौन पर लिया है कैस लिया था साड़े चार हजार के इसाब से फुल पेमेंट अब रिजिस्ट्री हो चुकी आपकी और अब कितना रेट है यहां पर चोदा जार का रेट है तो आप बनाओगे इसको कैसे क्या करोगे अब बनाने रहे तो अब बनेंगे सारे कुछ अभी होंगे यह विक्रम भाई है बहादरुगर से इन्होंने साड़े चार अजार रुपे के इसाब से यहां प्लाट लिया था उदर आगे बता रहे टंकी के पास इनका प्लाट है और अब जब साड़े चा हुआ क्या है तो अभी हम बरसाना की साइट पे हैं देख रहे हैं कहां-कहां फ्लाट अभी मकान भी बन चुके हैं कुछ लोगों ने कंसे कर लिया है कुछ खाली है तो एक्चली में क्या होता है कि हर कोई चाता अपने कुछ पैसे इन्वेस्ट करना तो यह अच्छा मुका फिर दिखाने के लिए खुद अपनी गाड़ी प्रोवाइड करते हैं आपको घर से गाड़ी ले लेगी और फिर हैड ओफिस है इनका फरिदाबाद में यह दोस्तों इनका हैड ओफिस है यहां आपको सारी बाते समझाएंगे इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ इतर धुद के लुद की शिवाद वजस्हा इंका नाम से तो पै़ला पर्जाना में आए रहा दूसार पर्जेक्च विएरा थीसरा पूर्जेक्च विंदाओ नामसे अगर मैं लॉक्रिसन की बात करूं तो पहला पृज्चेक्च वरताना में गेरा दूसार प्रजेक्च प्रजेक्ट यहां कर रही है जो प्रजेक्ट आपका सिर्फ आपका सिर्फ आपका गाई से स्टेंस में अगर डवलमेंट की बात करें तो कहके डवलमेंट होगी हैश्टी पी फ्लाइंट लगेगा सिर्फ की सवीधा होगी इस प्रजेक्ट में चौप जंडे टंकी की पानी की सवीधा होगी सुमिकौल कलाब कम्यूटी सेंटर इसक्व मंदर हस्पतर पारक चौड़ी पक्की सटक यहां पर अपने ओफिस में समझाएंगे फिर उसके बाद फिर साइट पे ले जाएंगे आपको साइट पे ले तो आपने आप लेके करोंगे क्या मतलब क्या विचार है आपने सेल आउट के लिए अगर महां मिल जाता है तो रहेंगे जो मजा है ना रहने का वह वास जो है उसके लिए है प्रेट है जब कोई कहीं भी धाम पे तीरत यातरा पे जाता है तो हर किसी का मन करता है कि एक दो दिन के लिए हम यह ठेरे हो हमारा कोई प्लाट हो हमारा कोई फ्लैट हो जहां आके रुख सके दो चार दिन के लिए उस सारे सब भगवान की वक्ती में अपना कुछ तमय लेगा वो लोग भी ठहर सकते हैं अच्छा यह सकते हैं दो चार दिन के लिए रूख सकते हैं वह फ्री ऑफ कोस्ट होगा आप इसका मतलब देखो बगवान जैसे बगवान की इच्छा है जैसे बगवान की इच्छा बाकि एक दिन में ना दोड बाग रहती है लेकिन यहां अगर सारा ब्रेज में घुमना है तो तीन चार दिन तो चाहिए चाहिए तो उसी एंगल को सोचते वे जहां उसी तरीके से के भी चलो अभी तो बढ़ापे में करना क्या है यही रहना है बगवान में द्यान लगाना है और सेवा करनी है आप लोग मेरी बाते सब को समझ मे अगरी है इस रोड से हम लोग चल के आए थे यहां पर पढ़ता अपना पहला गेट उस तरह बना हुआ है यहां पर अपना दूसरा गेट यह बना तीसरा गेट और इस तरह से साइट पर ले जाकर भी आपको बाते समझाई जाएगी सिच्वेसन बताई जाएगी कैसे कहा क क्या-क्या त्यारिया होंगी क्या-क्या आपको प्रॉफिट मिलेगा कहां क्या सब कुछ आपको डिटेल में बताया जाएगा जिस तरीके से यह भाई बता रहे हैं क्या बताया जाने की जुरूद नहीं है आप चाहो तो भार जा सकते हो चाहे मार्किट करने जाओ चाहे ह्स्पताल में जाओ यब बच्चों को बाहर पड़ाओ कंपनी कंडिसेयों कि यहां आपको कंडिसेयों की पढ़ना पड़ेगा जास्तमाल लेना पड़ेगा लेखिन वर सब्सक्राइब अंदर बीघरी एक एजा कमर्चिल फ्रक्राइब था गॉधते हैं इसके नीचल अन्धर करेगे वच्छाएब शकुल की व़स्ता पाउने पर तो भाई ये तो थी बर्शाना की साइट अब ले चलते हैं आपको वरिंदावन की साइट पे तो भाई जी आगे हम वरिंदावन साइट पे जैत गाओं की भूमी है और यहां चार तारिकों भूमी पूजन होगा के आरेस की तरफ से मैं आपको दिखाता हूं अभी यह देख का यह कहना है कि अभी यह प्लाट छे जार रुपे गज है लेकिन इनकी कंडिशन है जो भूमी पूजन से पहले यानि चार फरवरी से पहले कोई भी अगर टोकन मनी या भुक कराता है इसको तो पांच सो रुपे की छूट दी जाएगी यानि की पच्पंच सो रुपे कैस देता है तीन तारिक तक कोई कैस देता है तो पांच जार रुपे गज आपको मिलेगी यह जगह है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह वीडियो सिर्फ एक जानकारी के लिए बनाई है हमने हमारा यह मकसद नहीं है कि आप इसे ले या ना ले इस तरह का हमारा कोई मकस क्योंकि कई जानकारों ने हमें कहाता कि आप देख के आना और बताना क्या सीन है तो भईया हमने आपको दिखा दिया है सीन आप जाकर देखें जाकर कंपनी से मिले उनकी टर्में कंडिशन को समझे इस बारे में हम आपको और कुछ नहीं कहींगे फिलाल इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई